नई रोशनी फ्री एजुकेशन की ओर से हम आपका स्वागत करते हैं। आज हम लाए हैं दसवीं कक्षा के वृत्त चैप्टर के आठवां सवाल। अब हम देखते हैं, यह एक वृत्त है जिनके चारों तरफ एक चतुर्भुज खींचा गया है। हमें साबित करना है A B plus C D और A D plus B C B C दोनों बराबर हैं। हम जानते हैं कि वृत्त के बाहर किसी एक बिंदु से खींचा गया दो स्पर्श रेखाएं की लंबाई बराबर होती है। इसमें हम कह सकते हैं कि ए पी बराबर ए एस होगा। इस त्रिभुज में हम कह सकते हैं कि ए पी बराबर ए एस होगा और डी एस बराबर डी आर होगा। उसी तरीके से सी आर बराबर सी क्यू होगा और बी क्यू बराबर बी पी होगा। इसी को लेकर हम आगे बढ़ते हैं और आपस में हम इसको जोड़ते हैं। कौन कौन सी स्पर्श बिंदु है उसके हिसाब से हम आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले ए स्पर्श बिंदु से इस लाइन के माध्यम से हम देखेंगे, यहाँ हो जाएगा ए पी बराबर ए एस। फिर बी स्पर्श बिंदु से हम जांच करेंगे, यहाँ हो जाएगा बी पी बराबर बी क्यू, बी पी बराबर बी क्यू। अब जब सी हो स्पर्श बिंदु तो क्या होगा, यहाँ हो जाएगा सी आर बराबर सी क्यू। जब डी स्पर्श बिंदु हो तब क्या क्या बराबर होगा, डी एस। ये हमें मिल गया। अब इन सबको हम आपस में जोड़ते हैं। मान लिया समीकरण एक, समीकरण दो, समीकरण तीन और समीकरण चार। हम आपस में सभी समीकरण को जोड़ते हैं। आपस में सभी समीकरण को जोड़ने पर तो सबसे पहले इसको जोड़ते हैं, A P plus B P plus C R plus D R बराबर हो जाएगा A S plus B Q plus C R plus D S. अब इन दोनों हम देखेंगे कौन कौन सी लाइन बन रही है। A P plus B P, A P plus B P, A P plus B P एक लाइन हो जाएगी। उसी तरीके से C R plus D R एक लाइन हो जाएगा, C R plus D R ये हो गया एक लाइन। अब इनको लेके आगे बढ़ते हैं, बराबर ए एस प्लस, अब ए एस इधर हमको क्या चाहिए, डी एस, डी एस का हम खोजेंगे, ये रहा D S, A S plus D S, ये हो गई एक लाइन। अब आगे B Q plus C R, B Q हो गई ये बी क्यू प्लस ये हो गई सी आर एक लाइन। अब सभी समीकरण को आपस में जोड़ने पर सबसे पहले ए वाले में देखते हैं, पहला भाग क्या है, A P plus C R plus D R बराबर दूसरा भाग क्या था इसका, A S plus B Q plus C R plus D S. अब इन चारों में और इन चारों में सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे कि किसको जोड़ के एक लाइन पूरी होती है। तो A P plus B P, ये हो गई ए पी और ये बी पी, दोनों मिलके एक लाइन हो जाएगा, इसको रख लेते हैं plus C R plus D R, ऊपर की लाइन हो गई C R plus D R, ये हो गई C R plus D R बराबर। अब ए एस है, ए एस लिख लेते हैं, ए एस के साथ में कौन आएगा वो देखेंगे, ए एस प्लस ये डी एस आएगा, तो डी एस रहा ये लास्ट में, तो A S plus D S जोड़ेंगे प्लस। अब बचा B Q plus C R, तो B Q plus C R, B Q plus C R बना के क्या बनाता है यहाँ सी वी. अब पूरी लाइन हम इसके जगह पुट करते हैं। A P plus B P बराबर कितना होगा, A P plus B P बराबर ये होगा A B plus C R plus D R बराबर क्या होगा, सी डी बराबर A S plus D S, ये वाला हो जाएगा line A S plus D S बराबर A D plus B Q plus C R, ये लाइन हो जाएगा B Q plus C R, ये हो जाएगा बी सी। हमें यही सिद्ध करना था और हमारा सिद्ध हो गया कि A B plus C D बराबर A D plus B C.